हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज की इस वीडियो में यूनिवर्सिटी ने आपके कुछ न्यू रिजल्ट अनाउंस किए हुए हैं, तो उन्हीं की डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं कि किस किस प्रोग्राम का अभी रिजल्ट अनाउंस हो चुका है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो ऑफिशियल वेबसाइट है मैंने ओपन कर रखी है Uttarakhand Open University की। और जो भी student BA first year, second year और फाइनल ईयर के अभी हमारी वीडियो देख रहे हैं, तो उन स्टूडेंट को बता दूं कि अगर आप लोगों का जो है बैक पेपर का एग्ज़ाम दिया हुआ था आपने, तो आप लोगों का जो है फाइनल ईयर का रिजल्ट यूनिवर्सिटी ने अनाउंस किया हुआ है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी हुई है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्लेलिस्ट दी हुई है, जो भी अभी तक रिजल्ट अनाउंस हुए हैं उनकी, तो आप जाके देख सकते हैं। और जो रेगुलर वाले स्टूडेंट हैं BA first year, second year और फाइनल ईयर के, तो उनको बता दो कि अभी आप लोगों का जो रिजल्ट है वो यूनिवर्सिटी ने अनाउंस नहीं किया हुआ है। जल्दी ही आप लोगों का रिजल्ट यूनिवर्सिटी अनाउंस कर देगी। तो यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करने के बाद हम जो है नीचे एक ऑप्शन है डाउनलोड रिजल्ट का, तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए जो रिजल्ट अभी आज की डेट में अनाउंस हुआ है वो रेगुलर वाले जो स्टूडेंट हैं उनका हुआ है। तो यहाँ पे एग्जामिनेशन में हमें रेगुलर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आ जाएगा सेशन में, तो सेशन में हमें जो है जुलाई 2023 सेलेक्ट करके रखना है। उसके बाद प्रोग्राम का ऑप्शन है, तो जैसे ही आप प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो न्यू रिजल्ट अनाउंस हुआ है, जिन भी स्टूडेंट जो है आ, का programme code B E D twenty one bachelor of education B Ed, इनका रिजल्ट अनाउंस हो चुका है। और जिन भी स्टूडेंट का programme code B L I S twenty one bachelor of library and information science, तो इनका जो है रिजल्ट अनाउंस हुआ। तो पहले हम जो है जो बीएड का रिजल्ट अनाउंस हुआ है इसमें चेक कर लेते हैं कि किन किन का रिजल्ट अनाउंस हुआ है। तो ईयर और सेमेस्टर पे हम क्लिक करते हैं तो देखिए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ चारों सेमेस्टर का जो रिजल्ट है वो बीएड का यूनिवर्सिटी ने अनाउंस कर दिया है। उसके बाद हम चेक करते हैं यहाँ पे जो भी स्टूडेंट का programme code B L I S है उनका रिजल्ट, और यहाँ पे देखिए किन किन प्रोग्राम का रिजल्ट अनाउंस हुआ है इनका इनका फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है यहाँ पे। तो जो भी आपका प्रोग्राम है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को इनरोलमेंट आईडी यहाँ पे आपको अपनी एंटर करनी है जो यूनिवर्सिटी ने आपको प्रोवाइड करी हुई है। उसके बाद आप लोगों के पास नेक्स्ट ऑप्शन है डेट ऑफ बर्थ का। तो डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को यहाँ पे कैलेंडर शो हो रहा है जिसमें रेड स्टार है, इसी की सहायता से आप लोगों को अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे एंटर करनी है।
जैसे ही आप लोग इस कैलेंडर पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से कैलेंडर ओपन होगा। तो सबसे पहले आप लोगों को मंथ सेलेक्ट करना है, फिर ईयर और फिर डेट। जैसे ही आप ये सारी चीज़ें सेलेक्ट कर लेंगे तो जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे एंटर हो जाएगी। फिर आप लोगों के पास तीन ऑप्शन है, गेट रिजल्ट, रीसेट, डाउनलोड। तो अगर आप अपना जो रिजल्ट है उसको देखना चाहते हैं तो आप लोग गेट रिजल्ट पे क्लिक कर सकते हैं और अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप डाउनलोड पे क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये अभी दो न्यू रिजल्ट अनाउंस हुए हैं यूनिवर्सिटी ने आज के डेट में किए हुए। अगर आज की ही डेट में कोई न्यू रिजल्ट अनाउंस होता है तो मैं आप लोगों के साथ वीडियो बना के ज़रूर शेयर कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.